दोस्तों, ये भी गार्ड का Water Pump है। इसमें देखिए यहाँ पर इस Water Pump का पूरा डिटेल दिया हुआ है। अगर आपको ये डिटेल पढ़ना है तो इस वीडियो को यहीं पर रोक कर इसे आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। मैं आपको अब आगे दिखाता हूँ। देखिए इस Water Pump में Problem ये है कि इसमें लाइन तो आता है, मतलब इस Water Pump में जब लाइन दिया जाता है तो इस Water Pump में लाइन आ जाता है, लेकिन Water Pump घूमता नहीं। देखिए इसमें क्या Problem होता है वो मैं आपको दिखाता हूँ। इस पंखी को आप ध्यान से देखिएगा, ठीक है। जब मैं इसमें लाइन दूंगा तो ये पंखी को ध्यान से देखिएगा क्या होता है। देखिए ये पंखी नहीं घूमा। मैं फिर से इसमें लाइन देता हूँ। देखिए ये पंखी सिर्फ हिलता है, देख लीजिए। एक बार और मैं लाइन देता हूँ, सिर्फ पंखी हिलेगा, देख लीजिए, लेकिन ये घूमता नहीं है। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ कि आपको क्या करना है, ठीक है। देखिए अब आपको करना ये है कि इस कटोरी को, यानी कि इस कवर को खोल लेना है पहले, ठीक है। तो इसे मैं खोलने के बाद आपको दिखाता हूँ। तो देखिए मैंने इसके कवर को खोल लिए हैं। अब देखिए मैं इसे फिर से लाइन देकर आपको एक बार और दिखा देता हूँ, ठीक है। देखिए ये इस प्रकार से पंखी हिलता है। तो अब आपको क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। आपको करना ये है कि इस पंखी को बाएं तरफ से आठ दस बार इस तरह से घुमा देना है, ठीक है। और दाएं तरफ से भी इसे आठ दस बार इस तरह से घुमा देना है, ठीक है। इस पंखी को घुमाने के बाद इसमें मैं लाइन देता हूं और देखता हूं ये घूमता है या नहीं। तो देखिए मैं लाइन दे रहा हूं और देखिए ये बिल्कुल सही घूमने लगा है। तो इस तरह का Problem लगभग सभी के Water Pump में आ ही जाते हैं। इस तरह का Problem आने का सबसे बड़ा कारण होता है कि जब Water Pump को हम लोग कुछ दिनों तक इस्तेमाल नहीं करते हैं, जिसके कारण इस तरह का Problem आ जाता है, ठीक है। तो दोस्तों इसमें घबराने की कोई बात नहीं है, आप इस तरह से इसे आराम से बना सकते हैं। तो दोस्तों मैं इसे पूरी तरह से फिट कर देता हूँ। फिट करने के बाद आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो देखिए मैंने इसे पूरी तरह से फिट कर दिए हैं। अब मैं इसमें लाइन देता हूँ और आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर ये बिल्कुल सही घूम रहा है, बिल्कुल सही काम कर रहा है। तो दोस्तों आप इस तरह से अपने Water Pump को अपने घर में ही बना सकते हैं। आप क्यों किसी के पास ले जाएंगे बनवाने के लिए, आपका पैसा भी खर्चा होगा, आपका समय भी बर्बाद होगा। इतना आसान तरीका है, आप इसे आराम से अपने घर में बना सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों अपने रिश्तेदारों में शेयर जरूर कर दें, ताकि उन्हें भी इस वीडियो से लाभ मिल सके, क्योंकि सभी के घरों में Water Pump तो होते ही हैं, तो आप उन्हें शेयर जरूर कर दें, ठीक है।
मेरा एक सेकेंड चैनल भी है जिसका नाम है संजय कुमार गुप्ता। देखिए ये वाला चैनल है, इस पर आप क्लिक करके आप मेरे सेकेंड चैनल पर जाकर आप मेरे बारे में बहुत कुछ जान सकते हैं कि मैं कहाँ का रहने वाला हूँ, मैं वीडियो किस तरह से बनाता हूँ, मुझे वीडियो बनाने में कितना मेहनत लगता है। इस तरह का वीडियो आप मेरे इस चैनल पर देख सकते हैं।